Hello Friends, Knowledge Support Channel पर आपका स्वागत है आज की क्लास में हम बात करेंगे Discount और Actual and Bill Quantity के बारे में यदि हमें Bill बनाते समय Discount देना या लेना है तो उसका Use किस प्रकार करते हैं? और Actual and Bill Quantity क्या होती है? इसके बारे में हम आज की क्लास में Voucher बनाते समय जानेंगी कंप्यूटर की स्क्रीन पर एक कंपनी खुली हुई है आएए इस कंपनी में हम Discount और Actual and Bill Quantity का यूज करते हैं और Voucher बनाते हैं सबसे पहले F11 पीचर में जाकर F11 शॉटकट की फ्रेस करें इसमें Accounting पीचर में जाए Accounting पीचर में Allow Invoicing Enter Purchase in Invoice Format इन दोनों Option को यस करें इसके बाद Inventory Features Inventory Features को ओपन करें यहाँ पर Separate Discount column on Invoices इस Option को यस करें Ctrl-A से इसे एक्सेट कर लें इसके बाद Accounting Vouchers ओपन करें यहाँ पर हम Purchase Voucher में Entry करेंगे Purchase Voucher के लिए F9 शॉटकट की प्रेस करें यहाँ पर Party Name में हमको उस Party का Name डालना है जिससे हम Purchase कर रहे हैं Hat and Shoe Company यह हमारी Sunry Creditor है Parties Account Name में इस Party का Name डालेंगे Enter प्रेस करके इसे Accept कर लेंगे Purchase Leisure में Purchase Account आएगा इसके बाद यहाँ पर Name of Item क्रिकेट कैप हमने 100 क्रिकेट कैप पर्जेस की है इसकी Rate है 100 रुपे पर कैप डिसकाउंट हमको देना है 10% Quantity 100, Rate 100 यदि हम इनका Total करें तो 10,000 रुपे अमाउंट में आएगा लेकिन 10% डिसकाउंट लेस करके 9,000 रुपे का Payment करना है इस तरह से हम डिसकाउंट के कॉलम का यूज कर सकते हैं इसके बाद क्रिकेट Spike Shoes 5% की दर से डिसकाउंट दिया गया है 23,700 रुपे इसका अमाउंट आएगा 750 रुपे टोटल है 32,750 रुपे एंटर प्रेस करके इस ट्रांजेक्शन को एक्सेट करनेंगे इस ट्रकार डिसकाउंट देते और लेते हैं इसके बाद हम दूसरी एंट्री करते हैं सेल्स वाउचर में सेल्स वाउचर के लिए शॉटकट की प्रेस करेंगे F8 इसके बाद दूसरा टॉपिक है हमारा एक्चुल एंट बिल क्वांटिटी एक्चुल एंट बिल क्वांटिटी के लिए F11 शॉटकट की प्रेस करेंगे यहाँ पर इन्वेंटरी फीचर में जाने के लिए F2 शॉटकट की प्रेस करेंगे यूज डिफ्रेंट एक्चुल एंड बिल्ट क्वांटिटी इस ओप्षन को यस किया जाएगा कंट्रोल एसे इसे एक्सेप्ट कर जाएगे हमारा पार्टी नेम है नम निर्मान स्पोर्ट्स अकेडमी सेल्स लेजर में सेल्स अकाउंट आएगा नीम ओफ आइटम ट्रिकेट कैप्स यहां पर क्वांटिटी में दो कॉलम है एक्चुल एंड बिल्ट एक्चुल का मतलब है हमने 90 क्वांटिटी बेची है और बिल्ट का मतलब 80 क्वांटिटी का बिल बनाया है यानि कि 90 में से 80 को लेज करें तो 10 क्वांटिटी जो है वो हमने फ्री सेंपल के तौर पर दी है यानि कि 10 क्वांटिटी का बिल नहीं बनाया गया है 10 क्वांटिटी हमने फ्री में ली है इसका कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा रेट होगी इसकी 400 रुपए पर नमबर 10 प्रतिशाट डिसकाउंट दिया जाएगा यानि कि ये जो हमारा बिल बनाया है 28,800 रुपए अमाउंट का ये 80 क्वांटिटी का बनाया है और 10 प्रतिशाट इस पर डिसकाउंट दिया गया है दूसरी आइटम है क्रिकेट स्पाइक शूज पचास एक्चुल क्वांटिटी है जो हमने सेल की है लेकिन बिल 45 क्वांटिटी का बनाया है क्योंकि फाज क्वांटिटी हमने फ्री में दी है 27,000 रुपए टोटल अमाउंट आएगा इसका बिल 45 क्वांटिटी का ही बनेगा इंटर एटर करके इसे एक्वांटिटी का यूज कर सकते हैं कई बार सेल्स ओफर में हम कुछ क्वांटिटी प्री सैंपल के तौर पर देते हैं प्री सैंपल के तौर पर देते समय पिल बनाते समय इस तरह से हमें एक्वांटिटी में अलग-अलग कॉलम में इसे दिखाना होता है ताकि हमें ध्यान रही हमने कितनी क्वांटिटी बेची है और कितनी क्वांटिटी का बिल बाया है आज की क्लास यही समाप्त होती है यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम आपको और नए वीडियो अपलोड कर सकें